पृष्ठ संख्या 175।
सबसे खतरनाक।
मेहनत की लूट सबसे खतरनाक नहीं होती। पुलिस की मार सबसे खतरनाक नहीं होती। गद्दारी लोभ की मुट्ठी सबसे खतरनाक नहीं होती।
बैठे बिठाए पकड़े जाना बुरा तो है, सहमी सी चुप में जकड़े जाना बुरा तो है, पर सबसे खतरनाक नहीं होता।
कपट के शोर में सही होते हुए भी दब जाना बुरा तो है। किसी जुगनू की लौ में पढ़ना बुरा तो है। मुट्ठियाँ भींचकर बस वक्त निकाल लेना बुरा तो है। सबसे खतरनाक नहीं होता।
सबसे खतरनाक होता है मुर्दा शांति से भर जाना, ना होना तड़प का सब सहन कर जाना, घर से निकलना काम पर और काम से लौटकर घर आना सबसे खतरनाक होता है हमारे सपनों का मर जाना।
सबसे खतरनाक वह घड़ी होती है आपकी कलाई पर चलती हुई भी जो आपकी निगाह में रुकी होती है। सबसे खतरनाक वह आँख होती है जो सब कुछ देखती हुई भी जमी बर्फ होती है, जिसकी नजर दुनिया को मोहब्बत से चूमना भूल जाती है, जो चीजों से उठती अंधेपन की भाप पर ढुलक जाती है, जो रोजमर्रा के क्रम को पीती हुई एक लक्ष्यहीन दुहराव के उलटफेर में खो जाती है।
सबसे खतरनाक वह चाँद होता है जो हर हत्याकांड के बाद वीरान हुए आंगनों में चढ़ता है, पर आपकी आँखों को मिर्चों की तरह नहीं गढ़ता है।
सबसे खतरनाक वह गीत होता है आपके कानों तक पहुँचने के लिए जो मरसिए पढ़ता है, आतंकित लोगों के दरवाजों पर जो गुंडे की तरह अकड़ता है। पृष्ठ संख्या 177।
सबसे खतरनाक वह रात होती है जो जिंदा रूह के आसमानों पर ढलती है, जिसमें सिर्फ उल्लू बोलते और हुआ हुआ करते गीदड़ हमेशा के अंधेरे बंद दरवाजों चौगाठों पर चिपक जाते हैं।
सबसे खतरनाक वह दिशा होती है जिसमें आत्मा का सूरज डूब जाए और उसकी मुर्दा धूप का कोई टुकड़ा आपके जिस्म के पूरब में चुभ जाए।
मेहनत की लूट सबसे खतरनाक नहीं होती।
पुलिस की मार सबसे खतरनाक नहीं होती। गद्दारी लोभ की मुट्ठी
सबसे खतरनाक नहीं होती।
अभ्यास।
कविता के साथ।
एक, कवि ने किस आशय से मेहनत की लूट, पुलिस की मार, गद्दारी लोभ को सबसे खतरनाक नहीं माना?
दो, सबसे खतरनाक शब्द के बार बार दोहराए जाने से कविता में क्या असर पैदा हुआ है?
तीन, कवि ने कविता में कई बातों को बुरा है न कहकर बुरा तो है कहा है। तो के प्रयोग से कथन की भंगिमा में क्या बदलाव आया है, स्पष्ट कीजिए।
चार, मुर्दा शांति से भर जाना और हमारे सपनों का मर जाना, इनको सबसे खतरनाक माना गया है। आपकी दृष्टि में इन बातों में परस्पर क्या संगति है और ये क्यों सबसे खतरनाक हैं?
पाँच, सबसे खतरनाक वह घड़ी होती है, आपकी कलाई पर चलती हुई भी जो आपकी निगाह में रुकी होती है। इन पंक्तियों में घड़ी शब्द की व्यंजना से अवगत कराइए। पृष्ठ संख्या 178। छह, वह चाँद सबसे खतरनाक क्यों होता है जो हर हत्याकांड के बाद आपकी आँखों को मिर्चों की तरह नहीं गड़ता है?
कविता के आसपास।
एक, कवि ने
मेहनत की लूट सबसे खतरनाक नहीं होती।
से कविता का आरंभ करके फिर इसी से अंत क्यों किया होगा?
दो, कवि द्वारा उल्लिखित बातों के अतिरिक्त समाज में अन्य किन बातों को आप खतरनाक मानते हैं?
तीन, समाज में मौजूद खतरनाक बातों को समाप्त करने के लिए आपके पास क्या सुझाव हैं?
शब्द छवि, गद्दारी,
व्यक्ति, देश या शासन से द्रोह या धोखा,
बैठे बिठाए,
यानी अनायास, अकारण, यानी बेचैनी,
तड़प, वीरान,
यानी उजड़ा हुआ, यानी करुण रस की कविता जो किसी व्यक्ति की मृत्यु पर लिखी जाती है, यानी आत्मा,
मरसिया, रूह, चौगाठों।
यानी चौखटों।